हेलो एन वेल्कों बैक टुआ यूटूब चैनल लोगे लर्निंग में आज की इस वीडियो में हम क्लास 9 का पॉलनॉमिल एक्सरसाइज 2.3 करेंगे 2.1 2.2 मैं करवा चुका था ठीक है तो 2.3 में इसमें हम एक पॉलनॉमिल को दूसरे पॉलनॉमिल से कैसे डिवाइड करते है और क्या रिमेंडर आएगा क्या कोशन आएगा यह सब सीखेंगे बच्चों को थोड़ा सा हाड लगता है कि किस तरीके से डिवाइड करेंगे सर्थ थोड़ा difficult है लेकिन बच्चों विश्वास करो मेरा बस आप अपने mindset को अच्छे से वह कर लो कि कुछ मुश्किल नहीं ह अपने कि कुछ मुश्किल नहीं है बस प्रैक्टिस चहिए होगा हर चीश को ठर्टिंग में आपको लगे। ठर्टिंग में एकप्स्तार्टिंग में दुखला टर्टिंग गेगा लेकिन अच्छिली जब आपको से प्रैक्टिस करने लग जाओगे तो ultimately आ तो गबराना नहीं है सबसे पहले तो किसी भी सवाल को करने से पहले, अपने आप पर भरोसा रखो कि आप वो कर सकते हो, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, लेकिन कर जरूर सकते हो, ठीक है? तो सपोस्ट जैसे आप पहे, फर्स कोश्चन था आपका, कि this is your P of X when divided by this, this and this and this independently, तो क्या remainder आएगा? ठीक है, ये बताना है आपको, तो ये P of X है और ये आपका G of X है, जो divide करता है, तो मैं आपको एक की करके दिखाऊंगा, कैसे करेंगे? सेम फॉर्मला, सेम स्टेप होगा, सारा का सारा, सब में सेम स्टेप होगा, बस स्टेप को ध्यान में रखना की कैसे करना है उसको, ठीक है? तो this is your P of X, this is your G of X, मैं अब इस G of X को से, इस P of X को क्या करूँगा? डिवाइड गरूँ, फिर देखते हैं, क्या remainder आएगा? तो आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले P of X को अंदर ब्राकेट में लिख दिना है, कर दिया, अब यहां पे G of X लिख दिना, अब डिवाइड करने का सबसे सिंपल फंडा, P of X में जो हाइस पावर का है, P of X का जो हाइस पावर वाला जो भी नंबर होगा, सबसे पहले आपक G of X में X की पावर सिर्फ 1 है, तो कितने X की पावर की जरूरत है आपको, 2, ठीक है, X की पावर 2 की जरूरत है, अब सवाल यह उपता है बच्चो कि प्लस या माइनस, यह प्लस है, तो अब क्या करना है, देखो सबसे पहले क्या है, P of X में जो हाइस पावर वाला होगा, उ अब क्या करणा, अब आपने यह जो लिखा है यहाँ पर इसको एक करके पहले इससे फिर से मल्टिप्लाए कर, फिर यहाँ लिख देना, इससे फिर से मल्टिप्लाइ करना ठीक है तो देखो एकस स्क्वाइर को एक से करो कितना आएगा एकस स्क्वाइर मल्टिप्लाइब एकस बच्चों कितना होगा एकस की पावर थ्री बेस से होता है पावर एड़ हो जाती है तो यहां पर लिख दूए एकस की पावर थ्री मतब लाइक ट से नीचे उपर वाला पार में आप देखो बचूो यहां पर आप यह स्कूर लिख दो और बाकी ज़ो कि नंबर लिगए इसको as it is उतार दिया आपने यहां तक कोई तकलीफ होई नहीं होई ठीक है कोई दर्द नहीं बहुत बढ़ी अब फिर सब ही चीज़ करेंगे अब मैं देखूंगा पी ओफ एक्स में हाईस पावर क्या मेरे पास x की पावर 2 मेरे पास कितने है x तो यानी मेरे को एक x की और ज़रूरत है लेकिन मेरे पास यहां पर 2 भी तो दिख रहा है तो क्या अगर ना है 2 की भी ज़रूरत होगी तो यहां पर मैं प्लैस लगाओंगा 2 और एक x कर दूंगा ठीक है यह x और यह x x square हो जाएगा 2 से cancel out हो इस वज़े से ध्यान समझना बच्चो अब मेरे को requirement किस की थी यहां पर x square था मेरे पास कितने x की ज़रूरत है एक x होगा लेकिन इसके साथ 2 भी तो जुड़ा है तो मैं 2 भी लिखूंगा ताकि पूरा cancel out हो जाए अब वही चीज करेंगे इस 2x को एक बार इस से और एक ब multiply करेंगा तो 2x multiply by x कितना होगा बच्चो 2x square यहां लिख देंगे कोई बच्चे क्या करते हैं इसको add कर देते हैं add नहीं करना multiply में power क्या होती है add होती है जब base same होता है अब 2x को 1 से करना है कितना होगा 2x कहीं x का term दिख रहा है यह रहा यहां लिख दो अब sign change minus minus cancel out 3x plus का ह तो 3x में से 2x गया 1x तो यहां पर x लिख दो और plus का 1 ठीक है अब देखो x भी है x भी है same है तो यानी simple 1 लिख दो आप यानी 1 से अगर 1 से इसको पूरे को multiply करोगे same आ जाएगा तो 1 को x से करोगे तो x आएगा फिर 1 को 1 से करोगे तो 1 आएगा अब क्या करेंगे sin change minus minus cancel out cancel out यानी remainder 0 आयसे में बहुत आसा है बच्चो बस आपको इतना करना है कि बस जो भी p of x में जो highest power वाला है उसको eliminate करने की कोशिश करनी है ठीक है जैसा requirement है वैसे करते जाओ अभी आपको इतना समझ में आए next करेंगे और अच्छे समझ में आ जागा ठीक है तो next part भी कर लेते ए x की पावर 3 plus 2 3x square plus 3x plus 1 ठीक है यहाँ x minus 1 by 2 ठीक है बच्चो कोई दिकत नहीं घबराने की ज़रत नहीं वही चीज हम अपना फंडा अपनाएंगे सबसे पहले p of x में जो highest power वाला होगा उसको हटाने की कोशिश करेंगे ठीक है उसको हटाना हमारा पहले परम करतब्य होग x की पावर 3 कितने x है हमार पास 1x कितने x की ज़रत है ठीक है x की पावर 2 की कोई number दो नहीं है इसके साथ तो नहीं है तो नहीं लिखेंगे कोई भी number तो यहाँ पे मुझे x की पावर सिर्फ 2 की ज़रत है अब क्या करेंगे इसको एक बार इस से और इस बार multiply करते है यह करत बार x square को minus 1 से करोगे तो minus x square और 200 यानि minus x square by 2 तो square का कहीं term दिख रहा है आपको यहाँ लिख दो minus x square by 2 लिख दिया ठीक है फिर अब क्या करेंगे sign change करके subtract बज़रा करने कोशन यह positive है तो negative यह negative है तो positive सिर्फ नीचे वालों के sign change के बच्चे ध्यार लगना minus plus cancel out होगे ओके cancel out plus plus यह दोनों plus के है तो मुझे क्या करना पड़ेगा plus का करना पड़ेगा plus करना पड़ेगा तो देखते है 3x square plus x square by 2 को plus करते तो कितना आता है यहां दिखा 1 lcmbi 2 आया इसके table में 2 बार में आया तो उपर क्या करूँगा multiply करूँगा 2 से कितना हो जाएगा 6x square plus इसके बार में कितने बार में आया table बे 1 times उपर 1 से करना गों तो x square ही रहे तो it will become 7x square by 2 धबराना नहीं यहां लिखना है बस आपको 7x square by 2 बाकी number as it is उतार देने है next step कितने x 2x कितने x 1x तो भाई 1x की तो जरुद होगी होगी कोई number है इसके साथ 7 by 2 तो आपको भी यहां पर 7 by 2 लिखना पड़ेगा ठीक है आया समया तक ठीक है अब क्या करना है multiply इसको इससे इसको इससे यह करेंगे तो फिर पहले इससे मिटा आतना फिर इसके बाद आगे multiply करेंगे दिखाता हूं अब 7x by 2 को multiply करेंगे x से तो इट विल बिकाम देखो या पे x into x x square तो इट विल बिकाम 7x square by 2 हाना तो यहां लिख देंगे 7x square by 2 अब 7x by 2 किससे करना है minus 1 by 2 से बच्चो 7x by 2 multiply भा माइनस 1 by 2 तो इट विल कम minus 7x by 4 हान माइनस 7x by 4 तो यह रहा x वाला टर्म तो यहां लिखेंगे minus 7x by 4 side change minus plus cancel out देगा पूरा plus plus दोनों को जोड़ना है बच्चो तो देखो कैसे जोड़ना है 3x में जोड़ना है 7x by 4 LCM 4 LCM होगा इसके टेबल नों 4 बार में है तो यह कितना होगा 12x plus 7x 19x by 4 समझाए 7x की उपक तो यहां पे लिखेंगे 19x by 4 और plus का 1 हो गया अब देखते हैं वापस एक बार बच्चो बस last step होगा यहां पर आपके आपके बस x है x है नहीं ज़रूर तो क्या ज़रूर तो अपको eliminate तो करी सकते हैं इसको क्यों की हो रहा है तो 19 by 4 की ज़रूर तो यहां पे लिखेंगे माइनस 1 by 2 कितना होगा? माइनस 19, 4 to the 8, माइनस 19 by 8, तो यहां लिखेंगे, माइनस 19 by 8, साइन चेंज, माइनस plus, cancel, 1 में आड करना है 19 by 8, तो 1 plus 19 by 8, LCM 8, इसके डिखेंगे 8 times with 8 plus 19, कितना होगा है? 9, 8, 17, 27 by 8, तो यहां पे आजाएगा 27 by 8, that's your remainder, remainder means Rx, Qx, Gx, and that is your P of x, आयस वज में बस इतना ध्यान रखना है बच्चो कि polynomial में जो highest power का है, उससे उसको divide करके solve करना है, ठीक है? आसान है बहुत, और कुछ नहीं करना, रब कर रहा हूँ, अब 3 वाला पार्ट आप खुद करना, मैं 4 वाला पार्ट दा रहाता हूँ, कोशिच कर करना खुद से, नहीं होगा तो मुझे comment box में आता है, मैं वापस करवा दूँगा इसको, एक एक चीज सारी करवा दूँगा तो तुम practice नहीं करोगे कुछ से, अब देखो फोर्थ वाला पार्ट बच्चो, फोर्थ वाला पार्ट थोड़ा सा वैसा होगा, लेकिन मैं तब आपके पास, एक्स प्लेस पाई, हाना, अब आपको के सार पाई आ गया, तो डरने का जोरत नहीं है, वो भी समझा रहा हो कैसे होगा, ठीक है, एक बार देख ले ना, फिर सको, दो बार अपने आपसे खुद से practice करना, सबसे पहले देखो जान से, एक्स की बार कितने दिख किससे करना है, एक्स से, तो एक्स के बार 3 होगा है, अब एक्स की बार 2 को किससे करना है, पाई से, तो यह will become पाई एक्स स्क्वेर या एक्स स्क्वेर पाई, कुछ भी लिख दो बच्चो, तो यहां लिख सकता हूँ, क्योंकि यह रहा, इसके पास एक्स स्क्वेर, तो प् माइनस तो करनी सकते ना, इसको इसको तो माइनस करनी सकते क्योंकि इसमें पाई आ गया, तो मैं ऐसे कर सकता हूं, 3x स्कूर पॉजटेव है, फिर माइनस का पाई एक स्कूर है, ऐसे लिख दिया मैंने, ठीके, अब क्या करा है मैंने यहां पर, देखो धियार में से, प्लस 3x प्लस 1 को ऐसे लिखते हैं, अच्छा एक और चीज़ कर सकते हैं बच्चे हम इसको, इसमें से मुझे कुछ कॉमन दिख रहा है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसमें मुझे x स्कूर कॉमन दिख रहा है, दिख रहा है ना, तो मैं x स्कूर को बाहर निख सकता हूं, तो इ वाते next step पर क्या है आपके पास x square यहां पर क्या है एक्स तो कितने एक्स की ज़रत है एक एक्स की और कोई चीज जोगे है हाँ एक्स स्क्राइब 3-5 भी जोड़ा है तो वहां पर भी आपको 3-5 लिकना पड़ेगा ब्रैकेट में 3-5 simple देखो द्यान से आपके पास यहां पर x square दो था एक एक एक्स था तो आपको एक एक्स की ज़रत है और जबकि उसके साथ कोई भी नंबर होता वो सही multiply करते हैं यहां पर 3-5 था तो 3-5 ही लिखना पड़ेगा same funda ठीक है आप क्या करेंगे इसको इससे multiply करेंगे तो same as it is रही आ जाएगा तो यहां लिख दो 3-5 x square अब इस पूरे को किससे कर रहा है पाई से multiply तो देखो 3-5 into x into पाई तो आप इस वैसे लिख देना 3-5 पाई एक्स बस कुछ नहीं करना इसके साथ क्योंकि यहां पर एक्स जोड़ा है तो इससे की साथ लिख देना प्लस समझ आए कैसे कर रहा है बच्चो 3-5 x को multiply करना था पाई से बच्चो तो कुछ नहीं कर रहा है 3-5 पाई एक्स कर दे और कहां लिखूंगा इस एक्स के न अब देखो साइन चेंज यह पूरा माइनस हो जाएगा यह माइनस हो जाएगा यह तो पूरा कैंसल आट हो जाएगा पूरा सेम है अब देखो यहां पे यहां पे थोड़ा सक आपको करने की जोड़ात है देखो ध्यान से यह बच्चो पूरा का पूरा क्या है ध्यान से क्यों करा minus का क्योंकि बच्छो sin minus का तो अंदर के sin चेंज होंगे यह minus का हो जागा और यह plus का हो जाएगा अब plus के pi को multiply करोगे pi x से कितना होगा प्लस का pi square x हाणा उपर क्या बचा 3x ठीक है और यह plus 1 भी उतार दें उतार दिया वो तो उतरेगा उतरेगा अब द्यान से देगा इसमें से कुछ common दिख रहा है आपको कुछ भी common दिख रहा है आपको इसमें से मुझे इसमें से सब में x common दिख रहा है तो फटा-फट x लिका लिए तो अंदर क्या रहे जाएगा माइनस 3 pi plus pi square plus 3 और यह x common लिकाल दिख रहा है को यहाँ पे मैंने इन सम में से x common लिकाल दिया और उसके बाद इसमें से x लिकाल लिए तो minus का 3 pi इसमें से x निकाला तो pi square इसमें से x निकाला तो सिर्फ 3 x और यहाँ पे अलग से y टेक अब ज़रा देखो वापस वह चीज देखना ध्यान से बच्चो अब next step करेंगे यहाँ पे क्या दिख रहा आपको x, यहाँ पे x तो आपको x की ज़रत नहीं है तो फिर किस की ज़रत है इस नंबर की तो आप यहाँ पे फटा फट कुछ नहीं करो यह नंबर लिख दो bracket में minus 3 pi plus pi square plus 3 यह नंबर ठीक है multiply करो कि ताज़टी से इस पूरे को x से करोके तो आज़टी से यह आ जाएगा बच्चो तो यह ही लिख देना आपको क्या होगा अब आपको माइनस 3 pi plus pi square plus 3 और यह आ जाएगा x ठीक है आई सुमिया तक बस आप कुछ नहीं करना आपको sign change कर देना इसका पूरा का पूरा तो यह तो पूरा 0 हो जाएगा फिर इसको क्या करना है pi से multiply करना है ठीक है तो यहाँ पे लिखेंगे plus देखो ध्यान से यहाँ पे ऐसे करना है यह पूरा का पूरा लिखना है यहाँ पे minus का क्या है bracket में या तो आप यहाँ पे एक काम करो plus का pi multiply pi multiply होगा इस पूरे से minus 3 pi plus pi square plus 3 ठीक है और यहाँ पे last rule plus कर बद बस यही आपका remainder बचेगा और कुछ निए और कुछ निए बचेगा आगे इसको solve भी नहीं कर सकते क्योंकि pi का term ही नहीं x का term ही नहीं नहीं बच्चो दुबारा समझने एक बार बताता हूं इसको ध्यान से देखना बच्चो सबसे पहले क्या करना है आपको यही hard था थोड़ा सा इस बे आपको सबसे पहले वही करना है जो highest polynomial होगा उसको eliminate करने की कोशिश करती है highest polynomial क्या दिख रहे है x e power 3 आपके पास एक x की जो रहते है तो x square लिखो गया यहां लिखा ठीक है इसको एक बार इस से इसको एक बार इस से multiply भी करोगा कर दिया multiply sign change किया cancel out होगा क्या बच्चे आपके पास 3 x square ठीक है फिर क्या बच्चा minus का pi x square और बाकी as it is लिखते है लिख दिया आपने खीक है अब आपके क्या करेंगे मुझे इसमें दिखा कि मैं इसको छोटा कर सकता हूँ तो मैंने यहां से x square common लिखा है अंदर क्या रहे है 3 minus pi बाकी number को as it is लिखा उतार दिया आपने फिर आगे देखते हैं बच्चो ध्यान सुनना अब अब क्या करना है अब आपको यहां पर आपके पास है 3 minus pi x square 3 minus pi x square आपके पास यहां क्या है 1x तो आपको कितने x के जरूत होगी 1x के जरूत होगी उसके साथ जो number जुड़ा हो तो वो भी लिखोगे तो 3 minus pi भी लिखना पड़ेगा आपको लिख दिया आपने फिर आपने इसको इससे multiply किया तो यह आया इसको इससे multiply किया तो यह आया फिर आप मैंने क्या करणा देखो धान से मैंने इस 3 को इन दोनों से multiply किया minus 3 pi x plus का pi pi square और यह वाले as it is फिर मैंने देखा इन दोनों मुझे x common दिख रहे x निकाल लिए common फिर यह दिखिया अब क्या करा मैंने मेरे पास x तो था ही यह नहीं था तो मैंने सिर्फ उससे multiply करा ठीक है लास्ट है अब आपका 5 plus 2x अब यह भी थोड़ा सा आपको complicated लगेगा शायद क्योंकि इसमें भी थोड़ा समझने वाल है ध्यान से लेखने आप 5 यानि 2x को पहले लेख देतने 2x plus 5 कर लेख अब ध्यान से जुनो क्या आपके पास x की power 3 है लेकिन यहाँ पे आपके पास कितना है x की power 2 एक ही x है तो 1 x square चाहिए होगा लेकिन बच्चों यहाँ पे 2 है यहाँ पे तो कोई number ही नहीं है तो इसको हटाना पड़ेगा तो इसको हटाना पड़ेगा अगर 2x को multiply करोगे आप x square by 2 से तो द्यान से देखो cancel out होगे न x की power क्या बची? 3 तो यहाँ पे आपको x square by 2 लिखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे कोई number नहीं है तो इस number को भी हटाना पड़ेगा तो आपको 2x की जोरत है x की power 2 को और upon 2 करोगे तो cancel out हो रहा है क्या बच रहा है? x की power 3 ऐसी करना है आपको तो यहाँ पे जब आप इससे so multiply करों क्या बचेगा? सिर्फ x की power 3 अब 5 को multiply करना है x square by 2 से कितना है? 5x square by 2 5x square by 2 आप क्या करेंगे? sin chain minus minus यह तो cancel out हो गया 5x square में से 5x square by 2 में से minus करना है अच्छा plus minus minus होता है पहले minus ही कर लेते हैं बाद में लेखेंगे by 2 minus 3x square upon 1 2 LCM हो गया तो यह 5x square हो गया और यह कर लेता है तो यह हो जाएगा आपका इसके टेबने 2 times में हैं तो 6x square हो गया minus का तो कितना बचा positive x square by 2 ठीक है positive x square by 2 तो यहाँ पे आप लिखोगे positive x square by 2 ठीक है बाकी आज़ेटेश नमबर लिख दोगे 3x plus 1 अब ध्यान से सुनना अब अब ज़रा देखना अब थोड़ा सा और complicated हो जाएगा x square है यहाँ पे 1x है तो आपको 1x के तो जरुरत आएगी आएगी पढ़ गए 1x के जरुरत लेकिन बच्चों यहाँ पे 2 बच रहा है तो कैसे करूँगा मैं 2 कैसे आएगा यहाँ पे आपको पहले ही से 2x है multiply करना पड़ेगा इस x से लेकिन यहाँ पे नीचे 2 आना चाहिए तो अगर मैं यहाँ पे 4 लिख दूँ तो देखो बच्चों कट रहा है 2 आ रहा है न है x square by 2 आ रहा है तो यहाँ पे आपको x by 4 लिखना पड़ेगा ठीक है दुबारा समझना क्या है यहाँ पे आपके पास क्या है नीचे 2 बच रहा है लेकिन जब आप इस से multiply करोगे 2x को multiply करोगे x से तो it will become only 2x square नीचे तो 2 आई नी रहा तो 2 लाने के लिए क्या करना पड़ेगा यहाँ पे 4 लगाना पड़ेगा तो यहाँ पे 4 लगाके multiply करोगे यानि अगर आप 2x को x by 4 से multiply करोगे तो देखो x square by 2 आ रहा है तो यहाँ पे आपको multiply करना पड़ेगा तो यह हो जाएगा x square by 2 अब x by 4 को किस से multiply करना है 5 से x by 4 multiply by 5 तो 5x by 4 x का टर्म यह रहा 5x by 4 ठीक है sign change minus minus cancel out पूरा हो गया यह positive negative minus करना है 5x by 4 plus 3x by 1 LC म लेंगे कितना आएगा 4 आएगा इसके table में 1 times तो minus का 5x plus इसके table में 4 times कितना होगा 12x माइनस करो कितना बचेगा 12 plus का 7x by 4 तो यहाँ लेंगे 7x by 4 plus 1 यह बचा लेकिन अब भी solve हो सकता है कि यहाँ पर x का term है यहाँ पर भी x का term अब ध्यान से देखो क्या जरूरत है 1x तो आपको x की जरूरत है नहीं क्योंकि x है 7 by 4 लाना है किसी तरीके से कैसे आ सकता है यार देखो ध्यान से सुनो कैसे आएगा 7x by 4 2x को आप किस से multiply करोगी 7x by 4 लाए उपर तो 7 आना चीए नीचे क्या आना चीए बताओ 4 आना चीए यहाँ पर 7 तो उपर है तो कितना है या 7x by 4 तो 7x by 4 प्लस 7 by 8 7 by 8 multiply by 5 35 by 8 तो 35 by 8 माइनस माइनस तो यह तो कट गया अब 35 by 8 में से प्लस 1 करना है 8 LC हम आ गया माइनस का 35 भी रहेगा प्लस 8 कितना बचेगा 35 में से 8 गया 37 नहीं नहीं 35 35 30 27 27 by 8 माइनस 27 by 8 तो यह बज़ जाए माइनस 27 by 8 आपका अंसर होगा ठीक है यह है सिंक्पन क्लेर हुआ दुआरा समझना बच्चों क्या किया मैंने याँ पर इसमें इसमें सबसे पहले highest जो पावर थी इसको multiply करने की गोशिश करी लेकिन यहाँ पर मेरे पास कोई number नहीं था यहाँ पर number है तो इस number को हटाना पड़ेगा तो कैसे हटा सकता हूँ मैं 1 x x के पावर 2 की जोरत है और इसके लिचे अगर 2 लिख दूँ और multiply कर दूँ तो cancel out हो जाएगा cancel out पूरा फिर इसको इससे multiply करना है तो 5 x square by 4 माइनस करोगे तो यह आए जाएगा आपके पास और यह आजटेस लिखना है फिर इसको इससे करोगे तो यहाँ पर आप देखो दूबारा यहाँ पर आपका x square by 2 तो 1 x है तो आपने 1 x दिल दिया लेकिन 2 कैसे आएगा तो मैंने क्या करा देखो ध्यान से एक बर और समझा रहा हूँ 2 x multiply by x यह तो कर दिया था आपने लेकिन मेरे को नीचे 2 चाहिए तो 2 चाहिए तो यहाँ पर 4 लिखना पड़ेगा cancel out होएगा तब ही तो 2 आएगा बस यही चीज़ करके आपको आगे solve करना है लास्ट वाले भी वैसे ही clear हुआ यह first question था बच्चो आपका पूरा पाचो पाट कि कैसे आप divide करके long division method से p of x, u of x और r of x लिखाल सकते हैं अब आप मैं आपते हैं second question पर time को वेस्ट नहीं करना बच्चो चोटे में कम time में में समझाना है पूरा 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 आप पर अब देखो ज़रा ध्यान से second question है हमें remainder find out करना है remainder कब जब मैं p of x क्या आपका इसम है x की power 3 minus ax square plus 6x minus a, वो जब आप x minus 8 से divide करते हैं, ठीक है find the remainder when this is divided by this फिर भाई सेम चीज़ highest power को पहले eliminate करना highest power क्या है? x की power 3 x कितना आपके पास? 1 कितना x की ज़रत? 2x अब इसको इन दोनों से multiply ठीक है? x square into x x की power 3 तो यहां लिग लिग 2x की power 3 x square into a minus ax square हो जाएगा तो यह रहा minus ax square sign change minus plus cancel out यह भी cancel out क्या बचा आपके पास? 6x minus a अब देखो कितने x? 1x यहां पे x है तो क्या चीज़े है? number चीज़े से क्या वो भी? positive है इसलिए positive 6 अब positive 6 को एक बार x से करना है तो 6x हो जाएगा और positive 6 को minus a से multiply करना है तो minus 6 से sign change minus plus cancel out plus minus minus 6 में से एक है गया पाँच है positive तो यह आपका remainder हो गया rx खतम खोटा था ना? बस सेम चीज़ वही था बच्चो अब last question है बच्चो दियान से देखना यह exercise खतम हो जए गया simple था ना? यह वाला तो बाकियों भी practice कर रही है खुझ से एक एक बार दो दो बार जरूर last question है check whether 3x is a factor of factor of what? 3x cube plus 7x ठीक है? इसका तो factor कोई किसी का कब होगा? जब उसको completely divide कर दे और division करने पर divide करने पर remainder 0 है तो अगर यह इसको divide कर देता है और remainder 0 आता है तो वह इसका factor होगा तो चलो divide करके देख लेते हैं वो आपका p of x होगा यह आपका g of x होगा तो फटा-फट p of x को अंदर लिखेंगे और g of x को ऐसे लिखेंगे लेकिन x का time हमेशा कोशिश करना बच्चो पहले लिखेंगे अब क्या करने है अब आपको यहाँ पर x की power 3 है यहाँ पर 1x कितने x की ज़रत है x की power 2 इसको इस से multiply करके देखो यह आता है बिलकुल आता है 3x cube आ गया लिख दो यहाँ पर फटाफट 3x आप क्या करने है बच्चो इसको 7 से भी multiply करने है तो it will come 7x square यह square है लेकिन यहाँ पर square का कोई भी term लिए तो हम क्या करेंगे इसको separately लिख देंगे एक जगा पर प्लस का 7x square आप क्या करेंगे sign change perfect minus minus cancel out पहले बड़ी डिगरी का लिखेंगे तो minus का 7x square ऐसे लिख दोगे प्लस 7x ठीक है अब आप सोचोगे यह आगे solve नहीं होगा हो जाएगा solve यहाँ पर देखो x square है यहाँ पर single x है तो आपको हाँ एक और चीज sign कौन से होगा बच्चो जो sign यहाँ पर होगा वही sign लगाना है minus का किसकी ज़रत है बच्चो आपको यहाँ पर दिखान से देखो 3x को आप किस से multiply करो ताकि आपका 7x square हो जाए तो देखो दिखो दिखान से जाएगा यहाँ पर 1x तो चाहिए चाहिए होगा अगर मैं नीचे यहाँ पर 7 और यहाँ 3 लगा दूँ तो 3 से 3 cancel out होगा 7x square आएगा तो करना है क्या बच्चो आपको simply 3x को multiply करना पड़ेगा minus 7x upon 3 से देखो दिखान से तब ही cancel out होगे minus 7x square आएगा तो यहाँ पर आप लिखोगे minus 7x upon 3 ठीक है अब इसको इससे multiply करके देखो यही आएगा minus 7x square अब 7x को हम किससे multiply करेंगे 7 से 7x by 3 multiply by 7 तो it will become 49x by 3 वो भी negative का तो यहाँ पर x है यह भी x है like term है लिख देंगे हम यहाँ पर minus 49x by 3 साइन चेंज plus plus cancel out हो जाएगा बच्चों दोनों को जब उड़ रहा है याँ 49x upon 3 plus 7x LCM देंगे 3 LCM आ जाएगा यह 49x का 49x यह 21x हो जाएगा add करेंगे कितना होगा बच्चों 10 60 70x upon 3 ठीक है तो यहाँ पर मैं लिख दूँँ है 70x upon 3 लिख दिया अब भी भी solve हो सकता है हाँ हो तो सकता है यहाँ पर आपको 70 चाहिए यह मैं मिटा रहा हूँ ध्यान से देखना बच्चों अब आपको क्या चाहिए 70 तो 3x को मैं किस से multiply करूँ ताकि पेरा 70x आ जाए तो x की ज़रद तो होगी नहीं आपको क्योंकि already x है आपके पास एक x वह ही तो इसको किस से multiply करूँ 70 upon 3 से कर दूँ हाँ 70x आ रहा है हाँ 70x upon 3 लेकिन यहाँ पे 3 है बच्चों क्या करना है 3 तो नीचे चाहिए जाहिए तब ही तो करेगा divide पूरा eliminate होगा तो 3x को आप किस से multiply करोगे 70 upon 9 से करके देखिए 3 बंजा 3 तो यहाँ पे आप plus का लिख दो 70 upon 9 तो multiply करोगे कितना आएगा बच्चों 70 तो यह तो आ गया पूरा आपका 70x upon 3 फिर 70 upon 9 को multiply करना है 7 से तो यह बनेगा 449 by 9 तो यहाँ पे लिख दो plus का 449 by 9 अब क्या करेंगे sin j minus minus cancel out हो गया यानि minus का 490 by 9 यह आपका क्या होगा answer होगा यह आपका remainder होगा और remainder क्या है 0 आया नहीं तो obviously this will be not a factor of this यह इसका factor हो गई समझ में आगया practice करते रहो अपने आप से बहुत अच्छी तरीके से अपने आप आपको यह समझ में आदेगा जादा hard नहीं है practice करना जरूरी है ठीक है तब तरक अगर समझ में आगया तो like, share and comment जरूर करना बच्चो मुझे जरूर बताना अगर आपको respective subject में कोई भी video अगर आपको चाहिए गया दगना आपना बाइ